इन्होंने केवल मुझे या मेरे फॉलोवर्स को ही नहीं पूरे देश को शर्मसार किया है जब मेरे जैसे चुने हुए व्यक्ति की इस्तिती आज इस देश में ये है तो एक काम आदमी की इस्तिती क्या होगी मुझे उमीद है कि मेरे साथ न्याय होगा अदमी स्पीकर साथ कारवाई करेंगे नहीं तो मैं भरे मन से इस सदन को भी छोड़ने पर विचार कर रहा हूँ क्योंकि ये एक सब्बे समाज में बरदाश्ट नहीं किया जा सकता क्या है क्या हम इसलिए चुन के आते हैं क्या देश को आजादी इसलिए दिलाई गई थी क्या हमारे पुर्खों ने कुर्बानिया इसलिए दी थी इस देश की आजादी के लिए कि जब हमारे प्रतनिदी चुन करके जाएंगे तो उनको ये सुनना एको मिलेगा दुनिया के अंदर आज देश की क्या तस्वीर आपने खीच के रख दिये महिलाओ को आरक्षन इस ये special session था 75 साल अमरत काल में हम गए है पार्लेमेंट की नई building में हम गए है महिलाओ के आरक्षन के लिए ये संसत का सत्र विशेश रूप से बुलाया गया वो आरक्षन कम मिलेगा दोजार उनतीस में लाग होगा दोजार चौतिस में होगा या दोजार सेतालिस में होगा अभी उस पर सवाल या निशान है मैं उसमें नहीं जाना चाहता लेकिन मुझे तो ऐसे लग रहा है कि क्या ये special session इस देश के चुने हुए एक सांसत को उसकी community से लिंक करके उस पर इस तरीके का अटेक करना सोज भी नहीं सकता मैं सोज भी नहीं सकता इन्होंने किवल मुझे या मेरे followers को ही नहीं पूरे देश को शर्मसार किया है पूरे देश की आत्मा को शर्मसार करने का काम किया है अब बस देखना इतना है कि रमेश विदूरी जी के खिलाफ Honorable Member of Parliament लोकसभा के खिलाफ उनकी पार्टी कोई कारवाई करती है या नहीं या देश ये इंतजार करे कि कब उनका प्रमोशन होकर के उनको केंद्रे मंत्री मंदल में शामिल किया जाएगा क्योंकि शायद ये competition हो गया है भाचपा के नेताओं में कि आप ऐसा कीजिए आप ऐसे बयान दीजिए जा रही है बहार तो धंकियां बहुत बार नेताओं ने इनके मंत्रियों ने सब ने दी है लेकिन ये सोचना पड़ेगा कि हम इस देश को अमरत काल में किस तरफ ले जा रहे हैं आप तो बड़े स्वाइब देश को